हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब मज़े में होंगे। तो आज मैं आप सबके सामने एक बहुत सुंदर कविता लाई हूँ, खड़े रहो तुम अविचल। खड़ा हिमालय बता रहा है, डरो ना आंधी पानी में, खड़े रहो तुम अविचल होकर सब संकट तूफानी में। बच्चों, इन पंक्तियों में कवि कह रहे हैं कि आपको भी अपनी हिम्मत के साथ डट के खड़े रहना चाहिए कठिनाइयों का मुकाबला करने के लिए। डिगो ना अपने प्रण से तो तुम सब कुछ पा सकते हो प्यारे, तुम भी ऊंचे उठ सकते हो, छू सकते हो नभ के तारे। कवि कह रहे हैं कि आप अपने प्रण से, वचन से कभी ना हिलो, और यदि आप ऐसा कर लेते हैं तो आप भी आकाश की ऊंचाइयां छू सकते हैं। अचल रहा जो अपने पथ पर लाख मुसीबत आने में, मिली सफलता जग में उसको जीने में मर जाने में। बच्चों, इन पंक्तियों का अर्थ है जो बच्चे अपने पथ पर डिगे रहते हैं, अड़े रहते हैं, उन्हें जीवन में सफलता ज़रूर मिलती है, चाहे कितनी ही मुसीबतें आएं। बच्चों, इस कविता को लिखा है सोहन लाल द्विवेदी जी ने, और आशा करती हूँ आप सब ने इस कविता को एंजॉय किया होगा। आप सब इस कविता को खुद से भी पढ़ेंगे, समझेंगे और नीचे दिए गए अभ्यास को भी करेंगे।